30 जून को GENERAL UPENDRA DWIVEDI ने नए आर्मी चीफ का चार्ज संभाल लिया। जनरल द्विवेदी भारतीय सेना के 30वें प्रमुख हैं। चीन पाकिस्तान की सीमाओं पर मिलिट्री ऑपरेशंस की कमान संभाल चुके जनरल द्विवेदी के मजबूत कंधों पर अब पूरे देश की सीमाओं की सुरक्षा का जिम्मा होगा। जहां जमीनी बॉर्डर्स की सुरक्षा जनरल द्विवेदी करेंगे, वहीं समंदर की कमान उनके दोस्त और Indian navy chief admiral Dinesh Tripathi संभाल रहे हैं। इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है जब देश की जल सेना और थल सेना की कमान दो दोस्तों के हाथों में है। जनरल द्विवेदी और एडमिरल त्रिपाठी मध्य प्रदेश के रीवा के सैनिक स्कूल से पढ़े हैं। दोनों ने 5वीं क्लास 1970 में पास की थी। दोनों का रोल नंबर भी एक दूसरे के पास था। मिलिट्री स्कूल के दिनों की दोस्ती वहां से निकलने के बाद भी नहीं टूटी। दोनों ने रास्ता अलग अलग चुना था, लेकिन मंजिल एक ही थी, भारत माता की रक्षा। ADMIRAL DINESH TRIPATHI ने 1 मई 2024 को भारतीय नौसेना की कमान संभाली थी, तो जनरल द्विवेदी 2 महीने बाद भारत के सेनाध्यक्ष बने हैं। डिफेंस से जुड़े लोगों का मानना है कि इससे थल सेना और नौसेना में तालमेल बेहद ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि लीडरशिप दोस्ताना हो तो काम काफी आसानी से हो जाता है। अब आपको जनरल द्विवेदी के बारे में कुछ खास बातें बताते हैं। स्कूल से निकलने के बाद जनवरी 1981 में वो राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी यानी एनडीए में शामिल हो गए। दिसंबर 1984 में उन्हें JAMMU & KASHMIR राइफल्स की 18वीं बटालियन में नियुक्त किया गया था।
लगभग 40 साल की सेवा के दौरान उन्होंने अलग अलग कमांड और स्टाफ का जिम्मा संभाला। सेना में उन्हें टेक्नो फ्रेंडली के नाम से भी जाना जाता है। जनरल द्विवेदी ने नॉर्दर्न कमांड में सभी रैंकों की टेक्निकल बाउंड्रीज को बढ़ाने की दिशा में काम किया है। उन्होंने बिग डेटा एनालिटिक्स, एआई और क्वांटम जैसी नई टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया।
माना जा रहा है कि अपने कार्यकाल में जनरल द्विवेदी का खास फोकस सेना के आधुनिकीकरण पर होगा।